Hello everyone, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जी आज मैं आप लोगों के साथ sukhi arbi ki recipe शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही कम Ingredients में ये बनकर तैयार हो जाती है और एक सीक्रेट मसाले के साथ हम इसे बनाने वाले हैं। और जो मसाला हम बनाकर तैयार करेंगे उसके Ingredients भी हमारे घर में मौजूद ही होते हैं, लगभग सभी के घर में होते हैं। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, आप सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए बिना देर किए हम इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए फटाफट से हम इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। और arbi बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले ली है डेढ़ किलो arbi. arbi को हम थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे क्योंकि जब हम इसे बॉईल करेंगे, इसका छिलका निकालेंगे ना, तो ये बहुत ही कम हो जाती है, तो इसलिए हमने यहाँ पर क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखी है। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ किलो arbi ली है। और साथ ही ये मोटे छिलके वाली जो होती है ना, मोटी वाली arbi, वो हमें लेनी है, जिसे हम बॉईल करेंगे तो इसके छिलके आसानी से निकल जाते हैं। तो जी चलिए फटाफट से हमने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद हम इसे बॉईल करने के लिए रखेंगे। तो उसके लिए हमें एक कुकर ले लेना है। तो यहाँ arbi को हम बॉईल करने वाले हैं कुकर में। तो यहाँ पर मैंने कुकर ले लिया है और साथ ही हमारी जो arbi है उसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था, इसको हम डाल देंगे कुकर के अंदर। तो जी हमने arbi को ट्रांसफ़र कर दिया है कुकर में और अब हमें इसके अंदर डालना है पानी। तो जी पानी हमें यहाँ पर इसमें लगाना है, जैसे कि आप देख सकते हैं ना, arbi से थोड़ा सा नीचे तक हमें पानी लगाना है, ऊपर तक हम पानी नहीं भरेंगे वरना कुकर से बाहर निकलेगा। तो इस तरीके से हमारी arbi जो है वो ऊपर दिखनी चाहिए और हमारा जो पानी है इस तरीके से होना चाहिए। अब हम इसे कुकर के ढक्कन से कवर कर देंगे और कवर करके हम कम से कम तीन सीटियाँ इसके अंदर लगा लेंगे, जिससे कि हमारी arbi अच्छे से बॉयल हो जाएगी। और अगर आपकी arbi नहीं होती है तो आप उसमें एक दो सीटी और भी लगा सकते हैं। वैसे तो ये बहुत ही ईजिली, बहुत ही आसानी से और इतने कम समय में हो जाती है। अगर नहीं होती है बाई चांस तो आप इसमें और सीटियाँ लगा सकते हैं। तो जी यहाँ पर कुकर में तीन सीटी आ चुकी हैं और इसका जो प्रेशर है उसको रिलीज़ होने देंगे। प्रेशर हमारा रिलीज़ हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो इसको हम खोल कर एक बार चेक कर लेते हैं। तो गाइज़ ये देखिए फटाफट से हमारी जो arbi है वो अच्छे से बॉयल हो चुकी है और हमारी जो arbi है वो बहुत ही अच्छे से गल गई है। तो इसको हमने ट्रांसफ़र कर लिया है एक बर्तन में। इसका जो पानी है उसको हमने निकाल दिया है और इसको हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। और अब हम क्या करेंगे, इसका जो ऊपर का छिलका है ना उसको हमें निकाल देना है। बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो सारी arbi को हमें इस तरीके से छील करके निकाल देना है इसके छिलके को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक arbi को मैंने अच्छे से छील लिया है और इस तरीके से हम सारी arbi को जो छिलके हैं ना उनको हमें निकाल लेना है। तो जी आप देख सकते हैं arbi को हमने छील लिया था और इसमें जो बड़े साइज़ की arbi थी ना उसको मैंने दो या तीन टुकड़ों में कट कर लिया है। आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो कट करें। इससे क्या होता है, मसाला अंदर तक चला जाता है, बहुत ही टेस्टी हमारी arbi बनकर तैयार होती है। तो जी arbi हमारी रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पर मैंने ले ली है दस से पंद्रह लाल मिर्च, सूखी वाली जो लाल मिर्च होती है वो हमने यहाँ ले ली है और एक से डेढ़ चम्मच हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। और नमक ऐड करने के बाद हमें सूखा ही इसको दरदरा पीस लेना है, यानी कि एकदम बारीक हमें इसका पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा पीसना है। तो चलिए हम इसे पीस करके तैयार कर लेते हैं। तो जी आप देख सकते हैं इस तरह का दरदरा मसाला पीस करके हमें तैयार कर लेना है और ये मसाला हमारा तैयार है। तो चलिए फटाफट से अब हम arbi को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं।
तो अरबी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है और इसमें हम डाल देंगे Mustard oil. आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। ऑयल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है जिससे कि इसकी जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। तो अच्छे से हम इसे गर्म कर लेंगे। तो जी ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया था और इसको मैंने हल्का ठंडा कर लिया है। इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून भर के अजवाइन। अजवाइन का जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आता है अरबी में, तो इसे आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अजवाइन को अच्छे से डालकर हमें चटकने देना है, इसका जो कलर है वो हल्का सा चेंज होने तक। तो जी आप देख सकते हैं अजवाइन हमारी हो चुकी है। तो यहाँ पर एक बड़े साइज़ की प्याज को मैंने अच्छे से कट कर लिया था और इस हम डाल देंगे तेल में। और तेल में डालकर हमें प्याज को अच्छे से पका लेना है जब तक कि इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए, सुनहरा होने तक। और प्याज को हमें ज़्यादा डार्क नहीं करना है, तो अच्छे से सुनहरा कलर होने तक हम इसे पका लेंगे। तो जी आप देख सकते हैं प्याज का जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है और सुनहरा कलर आ गया है, एकदम डार्क हमें नहीं करना है इससे ज़्यादा। इसमें हम डाल देंगे दो कटी हुई हरी मिर्च और हरी मिर्च को डालकर इसे एक बार चला लेंगे। हरी मिर्च को एक बार इस तरह से चलाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमने जो यहाँ पर अरबी को उबाल कर रखा है ना, इसको हम डाल देंगे इसमें और डालकर हमें अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेना है। तो जी हमारी जो अरबी है अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब यहाँ पर हमने जो मसाला बनाकर रखा था ना, वो मसाला दो चम्मच भर के हम यहाँ पर डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जैसे हिसाब से आप अरबी बना रहे हैं ना उसके अकॉर्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं। साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। धनिया डालने के बाद हमें अच्छे से चलाते हुए अरबी को मिक्स करना है, जिससे कि मसाले की जो कोटिंग है वो अरबी के ऊपर हो जाए और अच्छे से इसका जो फ्लेवर है वो अंदर तक जाएगा। अगर इस वक्त आप लगे कि आपके सब्ज़ी में नमक कम है तो आप एक बार टेस्ट करके भी देख सकते हैं, और अगर आपको नमक कम लगे तो इस वक्त आप इसमें नमक ऐड कर दें और चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लें। तो जी मैंने यहाँ पर जो मसाले में नमक डाला था ना, वही नमक मेरा पूरा हो चुका है और मैंने इसमें और नमक ऐड नहीं किया है। एक बार टेस्ट करके देख लिया था, नमक एकदम परफेक्ट था। तो फिर इसे हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिएगा इस तीन से चार मिनट हो चुके हैं अरबी को पकते हुए, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। और ये देखिए एक बार हम इसे इस तरह से चलाकर दूसरी साइड से दो मिनट के लिए पका लेंगे और बहुत ही अच्छे से हमारी जो अरबी है बन करके तैयार हो जाएगी। तो जी दो मिनट हो चुके हैं अरबी को पकते हुए और गैस का फ्लेम हम कर देंगे ऑफ और थोड़े से गार्निश कर देंगे हम यहाँ पर हरे धनिए की कटी हुई पत्तियों से। और माशाअल्लाह बहुत ही टेस्टी हमारी अरबी बन करके तैयार हो चुकी है। आप इसे पूड़ी या परांठे के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, यकीन मानिए। आप इसे एक बार अपने घर में ज़रूर से बना करके ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। ये अरबी बच्चे हो या बड़े हो सभी को बहुत पसंद आती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर से बनाइएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप मेरी आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। तो गाइस हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।